अगस्त माह 2023 का चौथा सप्ताह कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 21 अगस्त से 27 अगस्त तक के कुंभ राशि फल के बारे में। ये सात दिन आपके लिए कैसे होंगे, इन सात दिनों में किस तरह के बदलाव आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किन ग्रहों की युति होगी, क्या योग बनेंगे, क्या शुभ तिथि होगी, किस तरह का प्रभाव आपकी दैनिक, आपके जीवन के हर एक क्षेत्र पर होने वाला है, चाहे वो आपकी धन संपत्ति को लेकर हो, आपकी शिक्षा को लेकर हो, आपके प्रेम जीवन, आपका व्यापार, आपका सामाजिक जीवन। तो हर एक जानकारी मिलेगी आपको आज की इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो 21 अगस्त से 27 अगस्त अगर मैं इस सप्ताह की ग्रहों की स्थिति और तिथि देखूं तो शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि से इस सप्ताह की शुरुआत होगी और एकादशी तिथि को सप्ताह का अंत होगा। चंद्रमा की स्थिति 21 अगस्त को कन्या राशि में होगी साढ़े पाँच तक, यानी तुला राशि से ही शुरू होगी और तुला, वृश्चिक और धनु इन तीन भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी। तीन भावों में चंद्रमा सक्रिय रहेंगे। इसके अलावा कई तरह के योगों का निर्माण इस दौरान होना है। कई तरह के जो ग्रहों की युतियां चल रही हैं उनका भी प्रभाव होगा। त्रिपुष्कर योग बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा और रवि योग भी बनेगा। अगर मैं ग्रहों की स्थिति की बात करूं तो सूर्य तो अपनी राशि में विराजमान है, शनि अपनी राशि में वक्री स्थिति में विराजमान है, शुक्र कर्क राशि में अब उदय हो चुके हैं और ये 24 अगस्त को एक राशि परिवर्तन होना है, बस ये बुध का होगा, जो कि बुध सिंह राशि में वक्री हो जाएंगे। सिंह राशि में ही विराजमान है लेकिन वो वक्री हो जाएंगे। बुधादित्य राजयोग जो बना हुआ है, वक्री बुध की स्थिति में बुधादित्य राजयोग बनेगा। तो कुछ ये इस तरह की स्थितियां यहाँ होने वाली हैं इन सात दिनों में। और भी गजकेसरी नाम का योग भी इस दौरान बनेगा और द्विपुष्कर योग भी बनेगा। सप्ताह का जो अंतिम दिन है, जो 27 अगस्त का दिन है, ये एकादशी तिथि का दिन है, जिस दिन चार योग बनेंगे और बहुत उत्तम दिन ये रहने वाला है। तो ये हो गई है हमारी ग्रहों की स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर चलिए जानते हैं कि कैसा रिजल्ट आप इन सात दिनों में देख सकते हैं। तो देखिए, कुंभ राशि के जातकों के लिए जो सप्ताह की शुरुआत होगी भाग्य भाव में चंद्रमा की स्थिति के साथ होगी। तुला राशि में चंद्रमा होंगे, केतु वहां विराजमान है, लेकिन भाग्य भाव में चंद्रमा की स्थिति आपको अच्छी रहेगी। सुख सुविधाओं के साथ इस सप्ताह की शुरुआत होगी। सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। आप अपने जीवन में, अपने परिवार में कुछ ऐसी चीज़ों की खरीदारी इस सप्ताह की शुरुआत में कर सकते हैं जो आपके घर की सुविधाओं को बढ़ाने का कार्य करती है और इससे आपको लाभ भी होगा। इस समय ज़रूरत से ज़्यादा धन खर्च ना करें, इस चीज़ का ध्यान रखें। खरीदारी होगी लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हों सिर्फ उन्हीं पर आपको पैसा खर्च करना है। आपका व्यवहार बेहद अच्छा रहेगा और आप अपने निजी जीवन में कई तरह की अगर छोटी-छोटी समस्याओं का या बड़ी समस्याओं का सामना कर रहे थे, अंदर ही अंदर घुटन महसूस कर रहे थे, तो कोई व्यक्ति आपके लिए बड़े सहायक साबित हो सकता है। ऐसी चीज़ों के लिए वो आपको इन सभी चीज़ों से बाहर निकालने के लिए आपको बड़ा प्रेरित करेगा। तो उस लिहाज से भी ये जो समय है ये बहुत ही अच्छा होने वाला है। इस सप्ताह में आप जो कुंभ राशि के जातक हैं वो ये महसूस कर पाएंगे कि आप जिन कामों से जुड़े हुए हैं उनमें आपकी अब पकड़ बनने लगी है। कामकाज अच्छा रहेगा, गति थोड़ी धी, धीमी ज़रूर हो सकती है कामकाज की, तो उसको आपको थोड़ा तेज करना होगा। अगर आप एक व्यापारी हैं, अगर आप अपना कोई बिजनेस करते हैं तो कॉम्पिटिटर आपके सामने बहुत सारे होंगे। उन कॉम्पिटिटर से आपको आगे निकलना है, अपनी बुद्धि और अपने बल इन पर आपको काम करना है। और इस राशि के युवाओं के लिए इस सप्ताह में कई उत्साहवर्धक काम होने वाले हैं जो आपके करियर में उन्नति लेकर आएंगे। इस राशि के जो स्टूडेंट हैं वो नए सब्जेक्ट्स का पढ़ाई करने वाले हैं, नए एडमिशन हुए हैं, कॉलेज में एडमिशन लिया है, नया आपके लिए सब कुछ शुरू होने वाला है। तो आने वाला जो समय होगा ये आपकी पकड़ को मजबूत बनाएगा। जितना फोकस आज करेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा आपको आगे आने वाले दिनों में होगा। अपने करियर की शुरुआत के दिनों में आप हैं तो अपने करियर को अगर आप बनाना चाहते हैं तो आपको अच्छे पद प्राप्ति के लिए अच्छे से फोकस करना होगा। जीवन साथी अगर किसी बात को लेकर परेशान था तो उस जीवन साथी की परेशानी का हल मिलेगा, राहत मिलने की संभावना है। माता पक्ष से कोई शुभ समाचार मिलने का योग है। जिन लोगों का हाल ही में किसी तरह का कोई मेडिकल सर्जरी हुई है, ऑपरेशन हुआ है, तो उनको ज़्यादा सावधानी रखने की आवश्यकता है, क्योंकि आपको ध्यान रखना है कि अपनी सभी मेडिसिन को आप समय पर लें और अपने मेडिसिन को जितना ज़्यादा आप समय पर लेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए, ये सप्ताह आपके लिए नए अवसरों के साथ, नए अवसर तो यानी लेकर ही आया है, लेकिन साथ में कुछ चुनौतियां भी होंगी। अब ऐसा तो नहीं हो सकता सारी चीज़ें अच्छे से चलती रहें और चुनौती सामने आए ही नहीं। धन का आगमन होगा, संकट भी दूर होंगे, लेकिन चुनौतियां भी सामने आएंगी। अब आपको क्या करना है, उन चुनौतियों से पार पाना है, उन चुनौतियों से आगे निकल कर आपको अपने लिए अच्छा रिजल्ट प्राप्त करना है। नौकरी करते हो चाहे व्यवसाय करते हो, नए अवसर तो आपको मिलने ही वाले हैं और आपके काम को सराहा भी जाएगा। आप जो काम कर रहे हैं उसको सराहा जाएगा। आप अपने जीवन में इन सात दिनों में नए दोस्त भी बना पाएंगे। आपके जीवन में नए नए लोगों से मिलना जुलना भी होगा। अगर आप संपत्ति खरीदने का प्लान लंबे समय से बना रहे हैं तो वो सपना भी आपका पूरा हो सकता है।
संपत्ति खरीदने की प्लानिंग आपकी सक्सेसफुल होगी। आपने लोन के लिए अप्लाई कर रखा था तो लोन भी आपको मिल सकता है। आ, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर आपको कहना चाहूँगी, लोन उतना ना लें जितना आप नहीं उतार सकते हैं या जितने में आपको बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़े, उसके लिए आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ आ, आ, इस दौरान देखिए आपका मन जो है, आपका मन अपने आप कार्यों पर आपको लगाना पड़ेगा। कई बार होता है मन काम से भटक जाता है, लेकिन आपको लगाना है। इस सप्ताह में आपको कामकाज से संबंधित किसी यात्रा पर जाने का मौका मिलेगा या फिर आपको यात्रा पर जाने के लिए इनवाइट किया जा सकता है। विदेश यात्रा ये हो सकती है, घर से दूर की यात्रा ये हो सकती है। जो भी निर्णय लें सोच समझ कर लें, एक निर्णय आपकी किस्मत भी बदल सकता है। इस सप्ताह शिक्षा के क्षेत्र में बता चुकी अच्छा है, सफलता अर्जित कर पाएंगे और साथ ही बुध जो आपके सातवें भाव में बैठे हैं और ये वक्री भी हो जाएंगे, ये आपकी संगति को सुधारने का कार्य करेंगे, आपको उन लोगों से दूर रखने का कार्य करेंगे जो अपने साथ आपको गलत चीज़ों की आदत डाल रहे हैं, जो नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में डाल सकते हैं, तो उनको दूर करने का कार्य बुध करेंगे और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है ताकि आपके जीवन में इन सभी चीज़ों का दुष्प्रभाव आपको ना उठाना पड़े। धन संचय आप कर पाएंगे। धन खर्चे का थोड़ा सा ध्यान रखें तो पैसे की स्थिति आपके लिए अच्छी रहेगी। शनि आपकी राशि के स्वामी जो कि पहले भाव में यानी आपकी लगन में विराजमान है, वक्री स्थिति में है, तो आपके व्यवहार पर आपको कंट्रोल करना होगा। व्यवहार अच्छा रहेगा लेकिन फिर भी कंट्रोल करना होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ना चाहते हुए भी चीज़ें जो हैं उस आप बोलना कुछ और चाह रहे हैं लेकिन बोल कुछ और जाते हैं और स्थितियां आपके हक में नहीं रहती हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको थोड़ा ध्यान रखना है। बाकी जो चीज़ें हैं वो आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेंगी और जो योग बनने वाले हैं उन योगों का बेनिफिट आपको इस सप्ताह में ज़रूर देखने को मिलेगा। एकादशी तिथि इस सप्ताह के अंत में है और ये एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित होती है और आप इस एकादशी के दिन चार बहुत ही सुंदर योग बन रहे हैं। माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु की आराधना करेंगे तो उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। देखिए इस पूरे सप्ताह में सूर्य आपके लिए बहुत अच्छे हैं और गुरु आपके लिए उत्तम योग बना ही रहे हैं। अगस्त के इस महीने में नए कार्यों की शुरुआत करना चाहते हैं उसके लिए भी ये अगस्त का जो चौथा महीना है ये बेहद शुभ रहने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए भी ये जो सप्ताह है ये बहुत ही शुभ रहने वाला है और धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। समाज में आपके लिए काफ़ी सक्रियता रहेगी, समाज के लोगों से मिलना जुलना होगा, समाज में आपके नाम की भी प्रशंसा हो सकती है कुछ ऐसे कर्मों की वजह से, और सुख सुविधाएं तो आपके लिए यहाँ आएंगी ही आएंगी, सुख सुविधाओं में वृद्धि भी होकर रहेगी। इसे आप अपनी सुख सुविधाओं को पूरा करने के लिए आपने मेहनत भी की है और उस मेहनत का आप लाभ उठा पाएंगे। एक उपाय आपको ज़रूर करना है, प्रतिदिन आप ओम बृहस्पतये नमः इस मंत्र का 21 बार जप करें, गुरु का साथ मिलेगा और आपके लिए स्थितियां जो हैं बहुत अधिक सुंदर हो जाएंगी। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।